बडनेरा रेलवे स्टेशन के पास महिला की खून से सनी हुई अर्धनग्न अवस्था में मिली लाश, दुष्कर्म के बाद हत्या किए जाने की संभावना। बडनेरा रेलवे स्टेशन परिसर के जूनी बस्ती की तरफ से आने वाली रेलवे गेट के निकट पानी की टंकी के पास आज एक अज्ञात महिला की खून से सनी हुई अर्धनग्न अवस्था में लाश मिलने से खलबली मच गई है। मृतक महिला की दुष्कर्म के बाद हत्या किए जाने की संभावना व्यक्त की जा रही है। घटनास्थल पर खून से सनी ईंट और चप्पल बरामद हुई। घटना प्रकाश में आने के बाद नागरिकों की भारी भीड़ उमड़ पड़ी थी। जानकारी के मुताबिक बडनेरा रेलवे स्टेशन का अमृत योजना के तहत विस्तार व विकास किया जा रहा है। इसके तहत जूनी बस्ती की तरफ से भी रेलवे स्टेशन का विस्तार हुआ है। इस परिसर की नवनिर्मित पानी की टंकी के पास आज मंगलवार 15 अक्टूबर को सुबह 9 बजे के दौरान 35 से 40 वर्ष की आयु की एक अज्ञात महिला की अर्धनग्न अवस्था में खून से सनी हुई लाश बरामद हुई। घटना की जानकारी बडनेरा पुलिस को मिलने के बाद थानेदार सुनील चौहान ने अपने दल के साथ तत्काल घटनास्थल पर दस्तक दी, लेकिन घटनास्थल को लेकर करीबन एक घंटे तक विवाद होता रहा। घटनास्थल रेलवे स्टेशन परिसर का रहने से बडनेरा शहर पुलिस का कहना था कि यह प्रकरण जीआरपी अथवा आरपीएफ पुलिस के स्टेशन क्षेत्र का है। जीआरपी और आरपीएफ पुलिस का कहना था कि घटनास्थल रेलवे स्टेशन के बाहर का है, इस कारण यह मामला उनके क्षेत्र में नहीं आता। आखिरकार वरिष्ठ अधिकारियों की चर्चा के बाद यह प्रकरण बडनेरा शहर पुलिस के हवाले किया गया। पुलिस ने पंचनामा कर शव पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल पहुंचा दिया है। मृतक महिला की अब तक शिनाख्त नहीं हो पाई। महिला अर्धनग्न अवस्था में रहने से उसकी दुष्कर्म के बाद हत्या किए जाने की संभावना व्यक्त की जा रही है। महिला के सिर पर गहरी चोट के निशान है और लाश के पास ही खून के धब्बे और खून से सनी हुई ईंट बरामद हुई। इस कारण मृतक महिला के सिर पर ईंट से वार किया रहने की संभावना जताई जा रही है। पुलिस को घटनास्थल के पास स्थित पानी की टंकी के पास चप्पल भी बरामद हुई। फिलहाल पुलिस ने आकस्मिक घटना दर्ज कराई है। पुलिस ने आशंका जताई है कि यह हत्या का मामला हो सकता है। पुलिस को पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार है, फिर भी पुलिस ने उस दिशा में जांच शुरू की है। घटनास्थल पर पुलिस उपायुक्त सागर पाटिल, सहायक आयुक्त कैलाश पुंडकर, क्राइम ब्रांच के निरीक्षक बाबाराव अवचार, सहायक निरीक्षक महेश इंगले, बडनेरा के थानेदार सुनील चौहान का दल मौजूद था। मृतक महिला पिछले दो दिनों से बडनेरा रेलवे स्टेशन परिसर में भटक रही थी। नागरिकों ने उसे भिक्षा मांगते हुए भी देखा था। इस महिला के हाथ और पैर पर गोंदने के निशान है। इस कारण महिला आदिवासी रहने की संभावना जताई जा रही है। महिला के सिर पर गहरी चोट के भी निशान है। बडनेरा रेलवे स्टेशन के जूनी बस्ती की तरफ जाने वाले मार्ग पर मृतक महिला की हत्या होने की संभावना को देखते हुए बडनेरा व क्राइम ब्रांच पुलिस ने रेलवे स्टेशन परिसर के सीसीटीवी फुटेज खंगालना शुरू कर दिए हैं। घटनास्थल पर क्राइम ब्रांच यूनिट एक के निरीक्षक बाबाराव अवतार का दल और साइबर पुलिस का दल भी डेरा जमाए हुए था। Crime report, Mandal news, Amravati.